Office 365 के दो और बहतरी features enabled function आपके सामने रखने की कोशिस जिसके थू हम one dimension data को two dimension में convert कर रहे होंगे तो आगे के वीडियो में आप लोगों के लिए wrapping values का concept, wrap calls और wrap rows के थू अब आप इस data को देखके क्या कह रहेंगे, one dimension है या 2D है? यह simple सा data one dimension है one dimension क्या होता है? या तो single column की बात होगा या single row में data होगा उसको बोलते हैं 1D मेरे पास इस तरीके से data रखा हुआ है और यहाँ पे मैं एक बहुत प्यारा सा function use करके इस one dimension data को 2D में convert करके दिखाता है वैसे यह देखा जाए तो Excel के जो traditional version है उसमें यह बहुत आफ़त क्रेट करता था इतना आसान नहीं है लेकिन यहाँ पर देखे function कराम है wrap calls और wrap rules यहाँ पर रप काल्स की बात करोगे तो यह wrap करेगा row और column vector को after a specified number of values मतलब मैंने दिया इसे vector vector का मतलब array की बात कर रहा है यह आपके पास vector मैंने range pass कर दिया comma wrap count मतलब कितने count के बाद data को wrap करके नीचे लेके आ जाना है wrap text यूज करते थे जब long test को नीचे new line में convert करना होता था तो मैंने बोला कि तुम्हें काम करो चार चार के position पे फोर पास कर दिया नोकिया ये प्रो नोकिया एस नोकिया एज के बाद नया line स्टार्ट कर देका देख लीजिए bracket बंग enterprise देख लीजिए कितना प्यारा function है यहाँ पे आपने क्या किया चार आइटम के बाद आपने drop किया है new line में देख लीजिए अगर मैं पास करूं तीन तो इस तरीके से एक problem देखा आपने na क्योंकि बचा हुआ data में error है इसको अगर मुझे ठीक करना है तो मैं यहाँ पे जा results को यूज़ करोगे अब सेम कहानी एक और function wrap row की बात कर रहा हूं data देख लीजिए उसका orientation कैसा है ऐसे row में है मैंने पास किया wrap columns नहीं स्वारो मैंने पास के से वेक्टर, wrap count मैंने बोला चार का count ठीक है bracket बंद और interface कैसे किया उसने आपके सामने और तो देखिए तो आपने यहाँ पी Nokia is के बाद break लिया है तो नीचे लेका गया जबकि data आपके पास किसमें था रो में data था सेम कहानी अगर comma लगाईए padding कुछ करना है, 0 से padding करना है, कर दीजिए कब वो use करेंगे, जब आपके पास data जादा होगा तो an error आजाएगा, padding करने के लिए आप 0, 1 जो भी आप लगाना चाहें वहाँ पे ठीक data दिखे, इसलिए आप use करते हैं, यह आपको wrap column और wrap row कि situation में य यूज कर सकते हो, अपने daily life में जो काम की productivity है, उसको enhance करने के लिए, जब मर जी, जैसे ही function recall हो, आप उसे use कर डाले, फड़ावाज का वीडियो signing off लेने से पहले, या तो जी लो या जीत लो हर लभे को जिन्दगी में बीच जाने से पहले, क्योंकि इस बात का एहसास हमें स करने सब्सक्राइब कर सकते हैं यू रिए, तो आप तौक्क।